घर में आने से पहले माँ लक्ष्मी देती हैं ये 5 संकेत। पहला, हिंदू धर्म में शंख को काफ़ी पवित्र चीज़ माना गया है। इसका इस्तेमाल खासकर पूजा पाठ के दौरान होता है। सुबह उठने के बाद शंख की आवाज़ सुनाई देना शुभ संकेत माना जाता है। इसका अर्थ है कि जल्द माँ लक्ष्मी आपके घर में दस्तक देने वाली हैं। दूसरा, झाड़ू को माँ लक्ष्मी से जोड़कर देखा जाता है। ये माँ लक्ष्मी को प्रिय होती है। ऐसे में अगर आपको सुबह कहीं जाते समय कोई इंसान झाड़ू लगाता हुआ दिख जाए तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। तीसरा, खान पान में भी माँ लक्ष्मी का आगमन का पता चलता है। माँ लक्ष्मी जिस घर में आने वाली होती है तो उनके खान पान में बदलाव आने लगता है। ऐसे परिवार के लोग मांसाहार और नशे से दूरी बनाने लगते हैं। इन लोगों को भूख भी कम लगने लगती है। चौथा, सांप को देखते ही हर इंसान सिहर उठता है, लेकिन सांप दिखना माँ लक्ष्मी के आगमन का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में अगर आपको सपने में सांप या उसका बिल दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है। ये धन की प्राप्ति का संकेत होता है। पांचवा, यदि स्वप्न में आपने सोना देखा हो तो ये भी एक धन प्राप्ति और आपके घर माँ लक्ष्मी के आगमन का सूचक माना जाता है, यानी मालामाल होने का संकेत माना गया है। उम्मीद है कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। राधे राधे।